राम दियो जी की कथा, राजा अजमल स्री किशंड की भक्ती में लीन रहने के साथ ही धरम प्रायन राजा भी थे, लेकिन उनकी भी विडंबना थी वह निसंतान थे, जिसके कारण वह काफी दुखी रहते थे, राम दियो जी के पिता, राजा अजमल, जो की द्वार का धीश के परमभक्त थे हमेशा अपने राज्य की सुख सांती की मनोकामना के लिए द्वार का जाते थे एक बार उनके राज्य में भयानक अकालपड़ा और राज्य में अच्छी बारिस की मनोकामना लेकर अजमल जी द्वार का धीस पहुँच गए ऐसा माना जाता है कि भगवान द गए किसान उन्हें देख वापिस घर की तरफ जाने लगे यह देख राजा ने पूछा कि वापिस क्यों जा रहे हो तो किसानों ने बताया कि राजा अजमल जी आपने संतान है इसलिए आपके सामने आने से अपसगुन हो गया है और अपसगुन के समय में हम बुवाई नहीं करेंगे राजा ने जैसे ही यह सुना तो बहुत दुखी हुए लेकिन एक कुसल सासक और गरीबों के मसीहा होने के नाते उन्होंने किसानों को तो कुछ नहीं कहा पर घर वापस आकर काफी निरास और परसान हुए फिर उन्होंने तै कि संतान प्राप्ती की मनोकामना लेकर दुखारखादीज के दर्सन करने जाऊंगा इस मंसा के साथ वह द्वार्खादीज पहुंचे भगवान द्वार्खादीज के परसाद के रूप में लड़ू लेकर गए मंदिर में पहुंचकर राजा अजमल ने बहुत ही दुखी और भारी मंसे भगवान द्वार्खादीज की मूर्ती के सामने अपनी सारी वैथा रख वो मूर्ती को एक टत देखते रहे उन्हें ऐसे लगा कि भगवान की मूर्ती उन्हें मुस्कुराती हुई देख रही है ऐसा देख अजमल जी को गुस्सा आया और उन्होंने वह पर साथ रूपी लड़ू जो कि द्वार का धीज के लिए लाये थे वह मूर्ती पर फेंग द भगवान तो समुद्र में सो रहे हैं अगर आपको उनसे मिलना है तो जाओ समुद्र में जाकर उनसे मिलो बहुत दुखी होने के कारण राजा समुद्र के किनारे गए और समुद्र में कूद गए भगवान द्वार का धीज ने राजा अजमल को समुद्र में दर्सन दिये स्री किसंड ने स्वेम बलराम जी के साथ उनके घर अवतरित होने का वर्दान दिया और कहा कि वे खुद भादवा की दूज के दिन राजा अजमल के घर पुत्र के रूप में आएंगे राजा अजमल ने देखा कि भगवान के सिर पर पट्टी बंधी है राजा अजमल जी ने पूछा भगवान आपको यह चोट कैसे लगी भगवान ने कहा कि मुझे मेरे एक प्यारे भक्त ने लड़ू मारा यह सुनकर राजा बहुती सर्मिंदा हुए अजमल ने भगवान से बोला मुझ अज्यानी को कैसे पता होगा कि आप ही मेरे घर आए हैं भगवान ने कहा कि जब मैं तेरे घर आऊंगा तो आंगन में कुमकुम के पैर के निसान बन जाएंगे मंदिर के संक अपने आप बजने लगेंगे या सब सुनने के बाद अजमल जी खुसी खुसी घर लोटे अपनी रानी को सारी बात बताई उनके निस्चित समय के बाद और भगवान के वरदान अंसार पहले बलराम जी ने बीरम देव के रूप में राजा अजमल की पत्नी मेनादे के गर्व से जन्म लिया इसके नौ माद भगवान भादवा की दूज के दिन भगवान किर्सन राजा अजमल के घर राम देव के रूप में पालने में अवतरित हुए धन्यवाद बोलो बाबा राम देव जी की जै